हरियाणा विधानसभा चुनाव में भी congress आम आदमी पार्टी के साथ मिलकर चुनाव लड़ने के मूड में है। हालांकि इसे लेकर आधिकारिक तौर पर कुछ नहीं कहा गया है, लेकिन खबरें हैं कि सांसद Rahul gandhi आपके साथ गठबंधन करना चाहते हैं। कहा जा रहा है कि इस संबंध में उन्होंने हरियाणा के congress नेताओं से बात भी की है। इससे पहले आप और congress दिल्ली, चंडीगढ़ समेत कई क्षेत्रों में साथ मिलकर मैदान में उतर चुकी है। रिपोर्ट के मुताबिक कहा गया है कि Rahul gandhi हरियाणा विधानसभा चुनाव के लिए congress से गठबंधन करना चाहते हैं। रिपोर्ट के अनुसार सूत्रों ने बताया कि पार्टी की केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक के दौरान उन्होंने हरियाणा congress के नेताओं से आप संग गठबंधन की संभावनाओं पर राय भी पूछी थी। हालांकि अब तक इसे लेकर congress की तरफ से आधिकारिक तौर पर कुछ नहीं कहा गया है। इससे पहले एक इंटरव्यू के दौरान congress की वरिष्ठ नेता और सांसद कुमारी शैलजा ने हरियाणा विधानसभा चुनाव में आपके साथ गठबंधन की संभावनाओं से इनकार कर दिया था। शैलजा का कहना था कि congress राज्य में मजबूत है और अकेले ही चुनाव लड़ेगी। इधर दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal भी पहले कह चुके हैं कि आप हरियाणा की नब्बे सीटों पर चुनाव लड़ेगी। ई सी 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 बैठक के दौरान हरियाणा विधानसभा चुनाव के लिए चौंतीस उम्मीदवारों के नाम को अंतिम रूप दिया गया। पी टी आई भाषा के अनुसार सूत्रों ने बताया कि पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा का नाम भी सोमवार को मंजूरी की सूची में शामिल किया गया। congress के हरियाणा प्रभारी दीपक बाबरिया ने कहा कि बुधवार तक अंतिम सूची जारी कर दी जाएगी। उन्होंने कहा कि विनेश फोगाट के चुनाव लड़ने को लेकर जारी अटकलों पर भी मंगलवार तक विराम लग जाएगा। बाबरिया ने कहा, आज हरियाणा के लिए केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक हुई। राज्य की स्क्रीनिंग कमेटी द्वारा उनचास नामों की सूची पेश की गई, जिसमें से चौंतीस को मंजूरी दे दी गई और पंद्रह लंबित है। उन्होंने कहा, बाईस विधायकों के नाम भी मंजूर कर लिए गए हैं। बैठक कल भी जारी रहेगी और उम्मीदवारों को ये लेकर कहा जा रहा है कि उम्मीद है कि परसों अंतिम सूची घोषित की जाएगी। बाबरिया ने कहा, कुछ नाम समीक्षा समिति को भेजे गए हैं, उन पर मंगलवार को समिति द्वारा निर्णय लिया जाएगा। इस समिति में congress के हरियाणा इकाई के प्रमुख और विधायक दल के नेता शामिल हैं। बाबरिया ने कहा कि उम्मीदवारी का पैमाना उन नेताओं की जीत की संभावना पर आधारित है जिनके नाम सर्वेक्षणों में आए हैं और जो दो बार से अधिक चुनाव नहीं हारे हैं।